Asalam O walikum, Wellcome TO RSG GUIDER। मैं हूं आपकी टीचर माहीन मदद अली और आज की हमारी क्लास होने वाली है synchronize the audio. So let's start it. So basically आज की क्लास में मैं आपको बताऊंगी कि आप अपनी ऑडियो को किस तरीके से SYNCHRONIZE कर सकते हैं। अब बेसिकली ये SYNCHRONIZE होता क्या है, आपके पास सेम काइंड की ऑडियो है और आपको इनको मैच करना है। अब हम मैच क्यों करते हैं, जैसे कि हम एक प्रोजेक्ट पे वर्क कर रहे हैं, मल्टी कैम्स होते हैं हमारे पास, चार पाँच छः कैमरा होते हैं और उनमें जो है वो सेम काइंड की ऑडियो होती है। अब आपको अगर बीच-बीच में जो है वो अपने क्लिप्स को चेंज करना है बट ऑडियो एक ही रखनी है, तो अब आप इन सब की ऑडियो को किस तरीके से मैच करेंगे वो मैं आपको आज की क्लास में बताऊंगी। सो आज की क्लास बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, सो इससे एंड तक देखना नहीं भूलना। तो चलिए अब हम अपनी स्क्रीन की तरफ चलते हैं। तो अब मैं आपको बताती हूँ आप अपनी ऑडियो को किस तरीके से SYNCHRONIZE कर सकते हैं बहुत इजी वे में। इसके लिए मैंने यहाँ पर दो सेम टाइप की म्यूज़िक ली है जिसके अंदर दो सेम टाइप की, अ, वीडियो भी है। तो अब इसको करते हैं हम SYNCHRONIZE। तो इसके लिए सबसे पहले मैं यहाँ पर अपनी वॉल्यूम को थोड़ा डाउन कर देती हूँ ताकि आपको जो है वो मेरी ऑडियो जो है ऑडिबल हो और जो मैं समझा रही हूँ आपको बहुत ईजीली समझ में आ जाए। तो सबसे पहले हम आएंगे अपनी सेकेंड वीडियो पर। तो ये दोनों सेम है, इसके लिए पहले तो मैं इसको अनलिंक कर दूंगी ताकि हम इसको जो है वो, जो हमारी फर्स्ट वीडियो है इसके ऊपर लगा सकें। तो हम सबसे पहले इसको अनलिंक करेंगे। तो अब मेरी जो ये ऑडियो और वीडियो है वो एक दूसरे से, अ, अनलिंक हो चुकी है। अब मैं इसमें से जो है वो छो-, थोड़ा सा जो पार्ट है वो कट कर दूंगी, छोटी कर दूंगी इसको। और अब यहाँ पर जाकर हमने क्या करना है कि ये जो हमारी फ-, सेकंड वीडियो है उसको हमें फर्स्ट वीडियो के ऊपर रखना है और हमारी जो सेकंड ऑडियो है, अ, उसको हमें फर्स्ट ऑडियो के ठीक नीचे रखना है। अब आप देखेंगे हमारी जो ऑडियो एंड वीडियो है वो एक दूसरे से मिसमैच है। अब हमें इसको मैच करने के लिए इजीली क्या करना होगा, हमें सब क्लिप्स को करना होगा सेलेक्ट, देन राइट क्लिक करेंगे तो यहाँ ठीक ऊपर जो है वो हमें SYNCHRONIZE का एक ऑप्शन नज़र आ रहा होगा। जब इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर तीन चार जो है वो आपके पास ऑप्शंस आ जाएंगे। सिंपली आपको ऑडियो पर जाना है, इस पर चेक करना है एंड ओके कर देना है। थोड़ा प्रोसेसिंग में टाइम लेगा, ठीक है। अब आप देखेंगे मेरी ये जो ऑडियो एंड वीडियो थी वो एक दूसरे से मैच हो चुकी है। आपको अगर मैं इसको करीब से भी दिखाऊं तो ये इनकी जो वेव्स है वो बिल्कुल अपनी जगह पर आ गई है, दोनों की जो वेव्स है वो एक दूसरे से मैच हो रही है। इसी तरीके से आप अगर मल्टी कैम से जो है वो अपनी वॉइस रिकॉर्ड करते हैं एंड देन उसको आप मैच करते हैं तो आप इजीली जो है वो SYNCHRONIZE करके कर सकते हैं। इसका एक सेकंड मेथड भी होता है कि आप जो है वो क्लिप्स के ज़रिए जो है वो फाइंड करें, सो वो बहुत लंबे प्रोसेस में चला जाता है। सो ये बहुत सिंपल और इजी वे है, इससे आप चार पाँच जितनी भी आपकी ऑडियो है उन सबको बहुत इजीली मैच कर सकते हैं। तो आई होप आपको मेरी आज की क्लास समझ में आई होगी। अपनी ऑडियो को हम किस तरीके से SYNCHRONIZE करेंगे वो भी आपको समझ में आ गया होगा। बहुत छोटी सी क्लास थी। जब हम कोई बड़े प्रोजेक्ट पर वर्क करते हैं, जब हमारे पास तीन चार कैमरा होता है, उसके अंदर हमारे पास सेम काइंड की ऑडियो होती है, तो फिर हमें उसको मैच करना सीखना होता है। तो मैंने आपको आज की क्लास में सिखा दिया कि हम उसको किस तरीके से मैच कर सकते हैं। तो अगर आपको मेरी आज की क्लास पसंद आई है तो मेरी वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर एंड अल्लाह हाफिज़।